और हमारा न्यू टॉपिक स्टार्ट हो रहा है आज एज रिलेशन। जो लोग नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज कर दें, और जो लोग जुड़े हुए हैं पहले से, वीडियो को शेयर करना और लाइक करना, कमेंट करना ना भूलें। चलिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है देखिएगा। Ratio of the present age of a mother to that of the daughter is seven raised to one. After 5 years the ratio will become four raised to one. What is the difference in years in their present age? एक माँ की वर्तमान आयु और उसकी पुत्री की आयु का जो अनुपात है वो सात अनुपात एक है, ठीक है। पांच वर्ष के बाद यह अनुपात चार अनुपात एक हो जाएगा, ठीक है। तो उनके वर्तमान आयु में कितना अंतर है वर्षों में, ये बताइए। दो तरीके से कर सकते हैं इस क्वेश्चन को। मदर है और उसकी डॉटर है, उनका रेशियो आपको दे रखा है सात और एक का, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो अगर उनकी एज लेनी है तो क्या हो गई, सेवन एक्स और एक्स। ये एक्स वाला मेथड है जो कि लगाना नहीं है, बट ऐसे भी हम कर सकते हैं, ठीक है। तो सेवन सेवन एक्स और एक्स हो गई, बिल्कुल हो गई। क्या हो गई, उनकी एज हो गई, कब की, आज की है, मतलब प्रेजेंट की, ठीक है ना। पांच वर्ष बाद रेशियो दे रखा है, तो पांच साल बाद मदर कितने की होगी, जितने की आज है उसमें पांच और जोड़ दिया जाए, ठीक है। डॉटर कितने की होगी, जितने की आज है, एक्स की है उसमें पांच और जोड़ दिया जाए। तो मदर की एज क्या हो गई पांच साल बाद, seven x plus five. Daughter की एज क्या हो गई, एक्स प्लस फाइव। और अगर इनका रेशियो देखूं तो वो मेरे को दे रखा है कितना, four raise to one. Perfect है। यहां से क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करके एक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं। इसका वन का इससे मल्टीप्लीकेशन होगा, यही रहेगा, इसका उधर फोर से मल्टीप्लीकेशन होगा तो क्या बन जाएगा, एक्स प्लस फाइव, तो फोर एक्स प्लस कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। अब ये फोर एक्स है, ये सेवन एक्स है, तो फोर एक्स इधर आएगा तो कितना बचेगा इधर, थ्री एक्स। ये पांच है और ये चार इंटू पांच कितना, बीस है, तो बीस में से ये पांच उधर जाकर माइनस होगा तो कितना बचेगा, पंद्रह। तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी पांच। परफेक्ट है। हमें क्या पूछा है, उनकी वर्तमान आयु का अंतर पूछा है। तो वर्तमान प्रेजेंट में एज कितनी है मदर की, सेवन एक्स, डॉटर की कितनी है एक्स, तो इनका डिफरेंस कितना है, सिक्स एक्स। और एक्स की वैल्यू हमने अभी अभी निकाली है कितनी, फाइव, तो छह इंटू पांच कितना, तीस, तो थर्टी मतलब फर्स्ट ऑप्शन जो है वो हमारा करेक्ट हो रहा है। एक तरीका तो ये है, लेकिन ये लगाना नहीं है, थोड़ा लेंदी प्रोसेस है, इसको और आसान करते हैं। कैसे देखिएगा, क्या बोल रहा है आपको, एक माँ की वर्तमान आयु का पुत्री की आयु से अनुपात कितना है, सात अनुपात एक, ठीक है। सेवन रेस टू वन मेरे पास रेशियो है मदर और डॉटर का, कब का है, प्रेजेंट का है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। पांच वर्ष के बाद ये अनुपात कितना हो जाएगा, फोर रेस टू वन का हो जाएगा आफ्टर फाइव ईयर।
सही है। तो आप देख सकते हैं सात से चार कितने यूनिट, पहली बात तो पांच साल बाद की बात कर रहा है, फ्यूचर में जा रहे हैं तो यूनिट बढ़नी चाहिए, तो सात से चार यूनिट बढ़ी नहीं, कम हो गई। ठीक है, तो फिर हम क्या करेंगे, एक से एक ही यूनिट रही जबकि यूनिट बढ़नी चाहिए थी। क्यों बढ़नी चाहिए थी? क्योंकि पांच साल आगे गए हैं हम। ठीक है, तो इसका मतलब यहां से यहां और यहां से यहां मदर और डॉटर दोनों के लिए रेशियो की यूनिट सेम बढ़ती, तो उस सेम यूनिट को हम कितने साल के बराबर बोल देते, पांच साल के बराबर। लेकिन ऐसा हुआ ही नहीं। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, दोनों की यूनिट सेम बढ़ा देंगे। कैसे बढ़ा देंगे देखिएगा। सात और एक का डिफरेंस कितना है, छह। चार और एक का डिफरेंस कितना आपके पास, तीन। तो इस तीन का मल्टीप्लीकेशन यहां पर करवा दीजिए और इस छह का मल्टीप्लीकेशन यहां पर करवा दीजिए। तो अब जो नए नंबर्स आएंगे रेशियो में, उनमें अगर यूनिट हम चेक करेंगे तो सेम यूनिट बढ़ती हुई हमें नजर आएगी। तीन अंदर जाएगा तो इक्कीस कर देगा, तीन अंदर जाएगा तो तीन कर देगा, छह अंदर जाएगा तो चौबीस कर देगा, छह अंदर जाएगा तो छह कर देगा। इक्कीस से चौबीस में देख सकता हूं कितने यूनिट बढ़ रहा है, तीन यूनिट। तीन से छह में देख सकता हूं कितने यूनिट बढ़ रहा है, तीन यूनिट। ठीक है, तो इसका मतलब दोनों की पांच साल बाद की age की बात कर रहे हैं, तो ये प्रेजेंट का रेशियो है, ये आफ्टर फाइव ईयर का रेशियो है, तो इसका मतलब यहां से यहां अगर देखा जाए तो पांच साल का गैप आ रहा है, तो दोनों की यूनिट में भी सेम गैप आना चाहिए, जो कि पहले तो नहीं आ रहा था लेकिन अब आ चुका है। तो ये जो तीन यूनिट है ये किसके बराबर है, जो टाइम इंटरवल है फाइव ईयर उसके बराबर है। ठीक है, तो तीन का मतलब पांच साल है, तो एक यूनिट का मतलब पांच बटा तीन साल हो गया। पर एक यूनिट का आपको कोई मतलब नहीं पूछ रहा है, आपको पूछ रहा है किसका, उन दोनों की प्रेजेंट age का जो डिफरेंस है उसका। तो उन दोनों की प्रेजेंट age का, प्रेजेंट में जो age है उस age के लिए अगर मैं बात करूं तो डिफरेंस कितना है हमारे पास यूनिट के तौर पर, तो इक्कीस और तीन ये डिफरेंस देखना है, ये छह वाला डिफरेंस नहीं देखना है। ठीक है, क्योंकि रेशियो सात और एक का तो रहा ही नहीं, रेशियो इक्कीस और तीन का बन चुका है। तो इसका मतलब इक्कीस और तीन का अगर मैं देखूं डिफरेंस तो कितना आएगा, इक्कीस और तीन का डिफरेंस आ रहा है मेरे पास कितना, अठारह का। तो अठारह की वैल्यू हमें निकालनी, तीन से छह बार गया, पांच इंटू छह कितना, तीस, तो तीस साल हमारा आंसर आ चुका है। हमेशा ध्यान रखिएगा यहां पर जो ये यूनिट आ रही है जिसको आप जितने साल दे रखे हैं उसके बराबर रख रहे हैं, तो एक यूनिट की वैल्यू जैसे कि यहाँ फाइव बाई थ्री आई, तो वो जो वन यूनिट की वैल्यू है वो हमेशा जो फर्स्ट वाला रेशियो होगा उसके लिए होगी, इस वाले रेशियो के लिए नहीं होगी। ठीक है, और फर्स्ट वाला रेशियो जो सेवन रेस टू वन था जो क्वेश्चन में दे रखा है वो तो अब हमारे काम का रहा नहीं। क्यों? क्योंकि उससे यूनिट सेम नहीं आ रही थी, जैसे कि यहाँ तीन तीन आई, तो जो मल्टीप्लाई करने के बाद में नया रेशियो आया उसी को आगे काम में लेते हुए क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलिए, तो ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जिसको दोनों तरीकों से बता दिया मैंने आपको। बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है उसके बारे में देखिए।
नलिनी का छोटा भाई जो है वो बारह साल का है, ठीक है। यदि नलिनी की आयु का उसके भाई की आयु से अनुपात सात अनुपात छह का है, ठीक है, तो छह वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा? देखिए, नलिनी का भाई जो है, नलिनीज ब्रदर ब्रो कर देते हैं, जो कि कितने साल का है? बारह साल का, ठीक है। नलिनी की आयु का उसके भाई की आयु से रेशियो कितना है? सेवन रेस टू सिक्स का। तो नलिनी की आयु का रेशियो कितना? सेवन, और उसके भाई की आयु का रेशियो कितना? सिक्स। तो जो सिक्स यूनिट है उसकी वैल्यू हमें पता है कितनी है, बारह साल। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी? बारह बटा छह। और नलिनी के लिए रेशियो कितना आयु का? सात। तो सात यूनिट की वैल्यू कितनी होगी? सात से गुणा कर लो, सात इंटू दो कितना? चौदह। सही है यहां तक। तो नलिनी और नलिनी का जो भाई है उन दोनों की प्रेजेंट age आ चुकी है, ठीक है। छह वर्ष के बाद उनका रेशियो पूछा जा रहा है। जो छह वर्ष के बाद नलिनी चौदह प्लस छह मतलब कितने की हो जाएगी? बीस की। छह साल के बाद नलिनी का भाई बारह प्लस छह कितने का हो जाएगा? अठारह का। तो बीस और अठारह का रेशियो बताना है, जो कि सीधा सीधा हम बता सकते हैं, दिख रहा है हमें क्या आएगा, दस और नौ का। ठीक है यहां तक। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा तीसरा जो है उसके बारे में। क्या कह रहा है तीसरा क्वेश्चन देखिए। The present age of A and B are in the ratio of nine raised to ten. The ratio of their ages eight years from now will be eleven raised to twelve. What will be the sum of their ages in years after three years from now? A और बी की वर्तमान आयु का अनुपात कितना है? नौ दस। उनका अनुपात अब से आठ वर्ष बाद कितना हो जाएगा? ग्यारह अनुपात बारह। उनका योग क्या होगा आयु का अब से तीन वर्ष बाद का, ठीक है। ए है बिल्कुल है, बी है बिल्कुल है, ठीक है। क्या उनका रेशियो है? नौ और दस का। कब का है आपका? प्रेजेंट का, ठीक है। उनका अनुपात अब से आठ वर्ष बाद कितना हो जाएगा? ग्यारह और बारह का। ये ग्यारह और ये कितना? बारह। ये प्रेजेंट का है, ये आठ साल बाद का है, तो इसका मतलब यहां से यहां और यहां से यहां ए और बी दोनों के लिए आठ आठ साल बढ़े, तो इसका मतलब दोनों की जो यूनिट है रेशियो की वो भी सेम इंक्रीज होनी चाहिए। तो नौ से ग्यारह कितना इंक्रीज हुआ है आप देख सकते हो दो, दस से बारह कितना इंक्रीज हुआ है दो। तो इसका मतलब बाय डिफॉल्ट दोनों की यूनिट सेम इंक्रीज हो रही है, तो हमें किसी भी तरह का कोई चेंजेस करने की जरूरत नहीं है रेशियो में। तो, तो इसका मतलब ये जो दो यूनिट बढ़ रही है ये क्यों बढ़ रही है? क्योंकि आठ साल बाद की बात हो रही है इसलिए बढ़ रही है। तो दो यूनिट का मतलब किसके बराबर है? आठ साल के बराबर है।
तो वन यूनिट का मतलब कितना होगा? एट बाई टू हो जाएगा, मतलब चार साल के बराबर। और ये वन यूनिट कहाँ काम में लेंगे? जो पहला रेशियो है उसमें काम में लेंगे। सही है। चलिए, तो अब हमें वन यूनिट की वैल्यू पता चल चुकी है। अब हमें क्या पूछ रहा है उसके बारे में बात करते हैं। उनका योग क्या होगा आयु का अब से तीन वर्ष बाद। ये रेशियो कब का है? प्रेजेंट का है, तो उनका प्रेजेंट का योग निकाल लेता हूं। ठीक है, तो वो कितना आ रहा है? दस और नौ उन्नीस यूनिट, तो उन्नीस यूनिट की वैल्यू निकालते हैं। ये लीजिए, दो से काट लेते हैं इसको, कितना? चार, उन्नीस का चार से गुणा कर लेते हैं। ठीक है, तो उन्नीस का चार से कर लेंगे चालीस और नौ चौक छत्तीस हो जाएगा सेवेंटी सिक्स। तो सेवेंटी सिक्स ईयर उनका प्रेजेंट का टोटल हमारे पास आ चुका है। लेकिन प्रेजेंट का टोटल कोई नहीं पूछ रहा, आपको पूछ रहा है तीन वर्ष बाद का। कितने लोगों का टोटल है? दो लोगों का। दो लोगों का टोटल है आज का, तीन साल बाद जाना है तो हर एक की आयु तीन और तीन बढ़ेगी, मतलब छह बढ़ जाएगा टोटल में, तो प्लस छह कर लेते तो आंसर आ जाएगा कौन सा? Eighty two. सेकेंड ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर तीसरा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौथे के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर चौथा देखिए। The ratio of the ages of A and B four years ago was four is to five. Eight years hence the ratio of the ages of A and B will be eleven raised to thirteen. Then what is the ratio of their present age? चार वर्ष पहले ए और बी की आयु का अनुपात कितना है? चार अनुपात पांच था, चार वर्ष पहले का है, ध्यान रखना। आठ वर्ष बाद ए और बी की आयु का अनुपात ग्यारह अनुपात तेरह का होगा। ठीक है, तो उनकी वर्तमान आयु का अनुपात क्या है बताइए। ठीक है, कौन है ए, कौन है बी, क्या है फर्स्ट वाला ratio four raise to five, बिल्कुल ठीक है। आठ साल बाद दूसरा रेशियो कितना है? ग्यारह और तेरह। तो अगर कोई चार वर्ष और आठ वर्ष का अंतर सोच रहा है, चार वर्ष, तो वो गलत सोच रहा है, ऐसा नहीं होगा। ठीक है, क्यों देखिएगा, ये हो गई प्रेजेंट की कंडीशन जो मैंने यहां लाइन बनाई है, ये आज की स्थिति हो गई। ठीक है, पहला रेशियो कब है? चार वर्ष पहले का, मतलब यहां का कितना है? चार अनुपात पांच। दूसरा रेशियो कब का है? आठ साल बाद का, इसका मतलब यहां का, तो ये कितना है? ग्यारह अनुपात तेरह। सही है। तो मुझे बताइए इस रेशियो से इस रेशियो में जाने में कितना टाइम लगेगा? चार साल तो ये हो गए, तब प्रेजेंट में आ गए, प्रेजेंट से आठ साल आगे चले गए, तब ग्यारह अनुपात तेरह में पहुंच गए, तो चार और आठ टोटल समय कितना हो गया? बारह साल। ठीक है, चलिए, तो इसका मतलब यहां से यहां टाइम इंटरवल कितना है? ट्वेल्व। यहां से अभी टाइम इंटरवल कितना है? ट्वेल्व। ठीक है, चलते हैं आगे।
देखिए, चार से ग्यारह कितने यूनिट बढ़ी हुई दिख रही है आपको? चार से ग्यारह सात यूनिट बढ़ी हुई है। पाँच से तेरह कितने यूनिट बढ़ी हुई दिख रही है आपको? आठ यूनिट बढ़ी हुई दिख रही है। जबकि यूनिट तो सेम बढ़नी चाहिए, क्योंकि फ़र्स्ट रेशियो से सेकंड रेशियो में नंबर ऑफ़ ईयर्स जो कि ट्वेल्व है, दोनों में सेम है तो यूनिट भी सेम होनी चाहिए। और अगर यूनिट सेम नहीं होती है तो हम उसको सेम बनाते हैं। कैसे बनाते हैं? देखा था फ़र्स्ट क्वेश्चन में। ग्यारह और तेरह का डिफरेंस कितना है? दो। तो दो का यहाँ पर गुणा करवा देंगे। चार और पाँच का डिफरेंस कितना है? एक। तो एक का गुणा यहाँ करवा देंगे। दो अंदर जाएगा तो इसको चेंज कर देगा, बिल्कुल कर देगा। एक अंदर जाएगा तो इसको चेंज करेगा नहीं क्योंकि वही रहेगा एक से मल्टीप्लाई करने पर। अब आप आठ से ग्यारह देख सकते हो कितने यूनिट बढ़ी हुई दिख रही है, तीन। ठीक है, फिर दस से आप तेरह देख सकते हो कितनी यूनिट बढ़ी हुई दिख रही है आपको, तीन। ठीक है, और ये तीन यूनिट किसके बराबर है? चार और आठ हमने जो अभी देखा था बारह साल के बराबर। तो तीन यूनिट बारह साल के बराबर है तो एक यूनिट किसके बराबर होगी? बारह बटा तीन के। और ये जो वन यूनिट की वैल्यू आई है, ये फ़र्स्ट वाले रेशियो के लिए आई है और फ़र्स्ट वाला ratio four raise to five नहीं है अब हमारे पास। फ़र्स्ट वाला रेशियो आठ और दस का है, ये हमें ध्यान रखना है। ठीक है तो अब हमें क्या पूछ रहा है? हमें पूछ रहा है उनकी वर्तमान आयु का अनुपात क्या होगा। ठीक है तो मैं देख सकता हूँ कि अगर वर्तमान आयु की मैं बात कर रहा हूँ तो पहले रेशियो कितना आ रखा हमारे पास? आठ और दस, चार पाँच तो हमारे काम का नहीं है तो एक ही age कितनी होगी? आठ से मल्टीप्लाई कर दो, ये तो गया चार बार। आठ इंटू चार कितना? आठ चौक बत्तीस। और बी की age कितनी होगी? ये तो चार ही आएगा। वन यूनिट की वैल्यू तो और दस यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी? चालीस। ये इनकी age आ चुकी है कब की? जब का ये रेशियो है। और ये रेशियो कब का है? चार साल पहले का। तो चार साल पहले अगर ए बत्तीस साल का था तो आज कितने का होगा? छत्तीस का। चार साल पहले बी अगर चालीस साल का था तो आज कितने का होगा? चौवालीस का। और इनका रेशियो पूछा है, जो कि मैं बता सकता हूँ कितना आ रहा है, नौ अनुपात ग्यारह। ठीक है? और नौ अनुपात ग्यारह मैं कह सकता हूँ फ़र्स्ट ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। चलिए, ये था आपका क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए। सात वर्ष पहले ए और बी की आयु का अनुपात चार अनुपात पाँच था, ठीक है। आठ वर्ष बाद ए और बी की आयु का अनुपात नौ अनुपात दस हो जाएगा, ये भी ठीक है। तो उनके वर्तमान आयु का योग कितना है ये हमें बताना। ये ए है, ये बी है, ठीक है। तो पहला अनुपात कितना है? चार और पाँच का। चलते हैं आगे। फिर दूसरा अनुपात कितना है? नौ और दस का। चलते हैं आगे।
ठीक है, अब ये कब का अनुपात है? सात साल पहले का, और ये कब का अनुपात है आपका? आठ वर्ष बाद का। तो इसका मतलब आप देख सकते हो यहाँ से यहाँ टाइम इंटरवल कितना हो गया, सात साल पहले, और ये बोल रहा है आठ साल बाद। तो इसका मतलब सात तो ये प्रेजेंट में आ गए और आठ आगे चले गए, तो सात और आठ कितना हो गया आपके पास? पंद्रह साल। तो इसका मतलब यहाँ से यहाँ जो डिफरेंस है वो पंद्रह साल का है। तो क्या यहाँ से यहाँ डिफरेंस पंद्रह का है? बिल्कुल दोनों में ही पंद्रह का है। तो यहाँ से यहाँ जो यूनिट है उसमें डिफरेंस अगर सेम मिल जाता है दोनों ही रेशियो में तो उसको हम पंद्रह साल के बराबर बोल सकते हैं, और अगर सेम नहीं मिलेगा तो उसको हम सेम करेंगे। ठीक है, चलिए चार से नौ कितना बढ़ गया? पांच यूनिट। ठीक है, पांच से दस कितना बढ़ गया? पांच यूनिट, बिल्कुल ठीक है। तो दोनों जगह हमें रेशियो में डिफरेंस सेम मिल गया, तो इसका मतलब चेंज करने की जरूरत नहीं है अनुपात को अब तो। तो ये जो पांच है ये किसके बराबर है? जो टाइम इंटरवल है, और टाइम इंटरवल कितना है? पंद्रह साल। अभी हमने देखा सात साल पहले और आठ साल बाद, तो सात और आठ कितना? पंद्रह। सही है यहां तक। चलिए, तो पांच यूनिट का मतलब पंद्रह साल, तो एक यूनिट का मतलब पंद्रह बटा पांच, और ये एक यूनिट किसके लिए आ रही है? जो पहला रेशियो है उसके लिए आ रही है। ठीक है, हमें पूछ रहा है उनकी वर्तमान आयु का योग कितना होगा। तो चार और पांच यहां पर योग देखूं तो कितने यूनिट है? नौ यूनिट। ये चला गया, नौ इंटू तीन कितना? सत्ताईस वर्ष उनका योग आ गया। तो क्या ये आंसर हो गया क्या? नहीं। ये योग कब का है? सात साल पहले का है। तो सात साल पहले का योग कितनों का है? दो जनों का। हमें कब का योग पूछ रहा है? आज का। कितनों का? दो जनों का। तो इस दो जनों के योग में सात और सात चौदह जोड़ूंगा तब मैं प्रेजेंट में दोनों के टोटल में पहुंच जाऊंगा। तो इसका मतलब इसमें फोर्टीन ऐड कर लेते हैं। ठीक है, तो सत्ताईस और चौदह जोड़ लेते हैं तो कितना हो जाएगा? चालीस, ये तीस, सैंतीस और ये कितना हो गया आपके पास? इकतालीस। फोर्टी वन मतलब आपका सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका सिक्स, उसके बारे में क्या कह रहा है देखिएगा। छठा सवाल आपको कह रहा है कि एक वर्ष पहले ए की आयु का बी की आयु से अनुपात कितना था? चार अनुपात तीन था। ठीक है, अब से तीन वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात छह अनुपात पांच का होगा, ये भी ठीक है। क्या अब से नौ वर्ष बाद ए और बी की संबंधित आयु का अनुपात क्या होगा? ठीक है, तो क्वेश्चन क्या है आपका? अब से नौ वर्ष बाद ए और बी की आयु का अनुपात आपको पूछ रहा है। ठीक है, कितने लोग हैं? ए और क्या है? बी। क्या है फर्स्ट वाला ratio? Four raise to three. कब का है ये? एक वर्ष पहले का है। ठीक है, चलिए दूसरा रेशियो कितना है? सिक्स रेस टू फाइव।
ये कब का है? तीन वर्ष बाद का है। तो देखिए, जहां मैं खड़ा हूं ये प्रेजेंट की स्थिति होगी, जो मैंने अभी आपको बताया भी था पहले वाले क्वेश्चन में, ठीक है। एक स्थिति है एक वर्ष पहले की और एक स्थिति है आपके तीन वर्ष बाद की। तो इसका मतलब यहां से यहां आने में एक साल प्रेजेंट में और आगे तीन साल और जाना है, तो यहां से यहां कितना टाइम हो गया? एक और तीन कितना? चार साल। तो टाइम इंटरवल हो गया चार साल। तो चार से छह दो यूनिट बढ़ रहा है, ठीक है। तीन से पांच कितना? दो यूनिट बढ़ रहा है, ठीक है। तो दोनों जगह यूनिट सेम बढ़ रहा है, तो इसका मतलब आपको रेशियो में कोई भी चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये दो यूनिट किसके बराबर होगा? एक वर्ष पहले और तीन वर्ष बाद, मतलब चार वर्ष के बराबर होगा। तो एक यूनिट किसके बराबर होगा? चार बटा दो के बराबर होगा। क्या ये जो एक यूनिट है ये सेकंड वाले रेशियो को शो करता है क्या? नहीं, हमेशा किसको शो करेगा? फर्स्ट वाले रेशियो को, ठीक है। हमें क्या पूछ रहा है? उनका अनुपात पूछ रहा है। कब का पूछ रहा है? नौ साल बाद का पूछ रहा है, ठीक है। तो चार से मल्टीप्लाई कर दूं तो एक ही age आ जाएगी, जो कि आ गई कितनी? आठ साल। फिर ये तो दो ही आएगा। अब तीन से मल्टीप्लाई कर दूं तो बी की age आ जाएगी कितनी आ गई? छह साल। और ये age कब की है? एक वर्ष पहले की। तो इन दोनों में एक एक जोड़ूंगा तो आज की age आ जाएगी, लेकिन आज की age भी नहीं, हमें तो चाहिए नौ साल बाद की age. तो एक एक जोड़ा तो आज की age आई, तो आज की age आने के बाद नौ नौ जोड़ा दोनों में तो आज से नौ साल बाद की age आई। तो कुल मिलाकर दोनों में दस जोड़ दूं तो जहां पर ये एक साल पहले है वहां से ये पहुंच जाएंगे आज से नौ साल बाद में। तो इसमें दस जोड़ूंगा तो इसकी age बन जाएगी अठारह, इसमें दस जोड़ूंगा तो इसकी age बन जाएगी सोलह। इसका रेशियो लेना है तो नौ अनुपात कितना आ जाएगा? आठ, जो कि हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, ठीक है। चलिए, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन के बारे में। क्या कह रहा है सेवन देखिए, पांच वर्ष पहले ए की आयु का बी की आयु से अनुपात था चार अनुपात पांच, ठीक है। पांच साल इसलिए ए और बी की आयु का अनुपात छह अनुपात सात होगा। पांच साल इसलिए नहीं, पांच साल बाद होगा। पांच साल बाद जो ये अनुपात है वो छह अनुपात सात होगा, ठीक है। यदि वर्तमान में सी बी से दस वर्ष छोटा है तो वर्तमान का उनका अनुपात क्या है? ए की आयु से सी की आयु का, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं, अभी देखते हैं। देखिए, पांच वर्ष पहले ए और बी की आयु का अनुपात कितना है? चार अनुपात पांच। ए है और बी है, चार है और पांच है। कब का है? पांच साल पहले का, कोई समस्या नहीं। पांच साल बाद का अनुपात ए और बी का ही दे रखा है, कितना? छह और सात का। छह है, सात है, ठीक है। तो मुझे बताइए यहां से यहां कितने साल का गैप आ गया? पांच साल पहले और पाँच साल बाद। तो इसका मतलब जहाँ मैं खड़ा हूँ ये वर्तमान की स्थिति हो गई, पाँच साल पहले मतलब यहाँ पर, पाँच साल बाद मतलब यहाँ पर। तो मुझे यहाँ से यहाँ जाना है तो कितना टाइम लगेगा, पाँच और पाँच कितना, दस साल। तो ये टाइम इंटरवल हो गया टेन ईयर्स का। तो यहाँ से यहाँ कितना यूनिट बढ़ा, दो, बिल्कुल ठीक है। यहाँ से यहाँ कितना यूनिट बढ़ा, दो, बिल्कुल ठीक है। तो दोनों जगह यूनिट सेम बढ़ रहा है और सेम बढ़ना भी चाहिए क्योंकि दोनों के लिए साल जो है, नंबर ऑफ ईयर्स है, वो भी सेम है। तो अगर सेम बढ़ रहा है तो हमें किसी भी तरह का कोई भी चेंज करने की जरूरत नहीं है रेशियो के अंदर। तो, तो इसका मतलब ये जो दो यूनिट है ये कितने साल के बराबर हो गए, पांच और पांच दस साल के बराबर। तो एक यूनिट किसके बराबर होगा, दस बटा दो के बराबर। और ये एक यूनिट किसे शो करेगा, फर्स्ट वाला जो रेशियो है उसे शो करेगा, मतलब इसे। ठीक है, तो एक यूनिट इतनी है तो चार यूनिट कितनी होगी बता दोगे आप आराम से, ये कितना हो गया बीस। ठीक है, तो एक यूनिट अगर पांच है तो पांच यूनिट कितनी होगी आप बता दोगे आराम से, पच्चीस है। ठीक है, चलिए अब हमें क्या पूछ रहा है उस पर थोड़ा सा हम फोकस करते हैं। हमको दोनों की age पता चल गई है कब की, पांच साल पहले की। तो क्या प्रेजेंट की age बता सकते हैं? बिल्कुल बता सकते हैं। अगर ए जो है बीस साल का है पांच साल पहले तो आज पच्चीस का है, बी जो है पच्चीस साल का है पांच साल पहले तो आज तीस का है। ठीक है, अब क्या बोल रहा है आगे उस पर चलते हैं। यदि वर्तमान में सी जो है बी से दस वर्ष छोटा है, सी बी से दस साल छोटा है, तो बी तीस साल का है तो सी दस साल छोटा कर दूं तो कितने का हो गया, सी बीस साल का हो गया। सिंपल। ठीक है, अब क्या पूछ रहा है आपको, अनुपात पूछ रहा है किसका, ए की आयु और सी की आयु का। तो ए की आयु कितनी है पच्चीस, सी की आयु कितनी है बीस, पच्चीस और बीस का रेशियो पूछा है जो कि दिख रहा है पांच, और क्या आएगा चार का, तो पांच और चार मतलब फर्स्ट ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। सिंपल था। चलिए ये था क्वेश्चन नंबर सेवन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट के बारे में। क्या कह रहा है एट, एक व्यक्ति की आयु का उसके पिता की आयु से अनुपात चार अनुपात पांच है। ठीक है, उसकी आयु का अनुपात उसके बेटे की उम्र का छह अनुपात एक है। दो कैसे दे रखा है देखते, अच्छा ठीक है, देखो एक व्यक्ति है उसकी आयु और उसके पिता की आयु का अनुपात चार अनुपात पांच है। व्यक्ति मतलब कोई मैन है, उसका और उसके फादर, किसके फादर, इस आदमी के फादर, क्या रेशियो है चार और पांच का, परफेक्ट है। फिर क्या बोल रहा है, उसकी आयु का अनुपात और उसके बेटे की आयु का अनुपात छह अनुपात एक है। ये आदमी और इसका बेटा, ठीक है, आदमी ये छह और बेटा कितना एक, तो ये इसका सन।
ये सन किसका है? इस आदमी का है, ठीक है। इस आदमी का नहीं, इस आदमी का, तो ये ग्रैंडसन है। तो अगर तीनों में रिलेशन देखना है तो आप कैसे देख लोगे? ये फादर हो गया, ये फादर का बेटा हो गया, और ये जो है इस आदमी का पिता हो गया, फादर हो गया, तो इसको हम बोल देते हैं क्या? ग्रैंडफादर, एक तरह से दादा कह सकते हैं इसको हम। और ये वो आदमी है जो कि फादर हम कह सकते हैं इसको। अब तीनों में रिलेशन हमें समझ में आ रहा है, ठीक है। आगे पढ़ते हैं। चार साल पहले ये अनुपात ग्यारह चौदह थे और ग्यारह अनुपात एक थे क्रमशः। अच्छा, ये ग्यारह चौदह था और ये ग्यारह एक था, ठीक है। तो दादाजी की आयु का, ये रहे दादाजी, उसके अनुपात अब से बारह वर्ष बाद पोते का क्या होगा? मतलब दादाजी और पोते की आयु का अनुपात पूछा है कब से, अब से बारह वर्ष बाद का, ठीक है। तो पहला रेशियो तो हमारे पास ये है, ठीक है ना। तो पहला रेशियो अगर ये है और दूसरा रेशियो भी हमें दे रखा है, और पहला रेशियो कब का है आपका? प्रेजेंट का है, प्रेजेंट का ही बोल रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। और सेकंड वाला रेशियो कब का है? चार साल बाद का है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इन दोनों में कॉमन कौन है ये, तो इसको सेम करते हैं, तो इसको सेम करें, या फिर आपको पता है किस तरीके से करते हैं, पास में जो लिखा हुआ है उस नंबर को यहाँ कॉपी कर दो, पास में जो लिखा हुआ है उस नंबर को यहाँ कॉपी कर दो। रेशियो वाली ट्रिक लगा रहे हैं, जब ए बी और बी सी का दे रखा होता है तो ए बी सी का रेशियो निकालते हैं जो। तो ये आ गया चार, बिल्कुल आ गया, छह चौक चौबीस बिल्कुल आ गया, छह इंटू पांच कितना तीस, काट लो इसको, कितना हो गया दो, बारह और पंद्रह, तीनों का रेशियो हो गया प्रेजेंट का, ठीक है। चार साल पहले का अनुपात दे रखा आपको क्या, ग्यारह चौदह, किसका है ग्यारह चौदह, जो पहले लिखा हुआ था उसी का, बिल्कुल ठीक है। ये लीजिए थोड़ा ऊपर लिख लेते हैं, ये है ग्यारह अनुपात चौदह, परफेक्ट है। और ग्यारह अनुपात एक, किसका ग्यारह अनुपात एक, जिस सीक्वेंस में लिखा हुआ है रेस्पेक्टिवली क्रमशः लिखा हुआ ही है, ये ग्यारह अनुपात एक। तो जैसे इसको सेम किया यहाँ और यहाँ लिखकर, वैसे इसको भी कर लेते हैं। लेकिन एक बात हमें ये भी पता है, जो कॉमन है अगर वो वैल्यू भी कॉमन है तो आप सीधा रेशियो लिख सकते हो क्या, ये जो लिखा हुआ है वन, ये जो लिखा हुआ है इलेवन और ये जो लिखा हुआ है फोर्टीन। तो ये तो हो गया हमारा प्रेजेंट का, और ये हो गया फोर इयर्स अगो, परफेक्ट है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर दो की जगह तीन लोग आ रहे हैं इस बार। तो यहां से यहाँ यूनिट कम होनी चाहिए क्योंकि चार साल पीछे जा रहे हैं। तो यूनिट अगर तीनों में सेम कम हो रही है तो वो जो यूनिट सेम कम हो रही है वो किसके बराबर होगी, चार साल के बराबर। तो दो से एक, एक यूनिट कम हुई, बारह से ग्यारह, एक यूनिट कम हुई, पंद्रह से चौदह, एक यूनिट कम हुई। इसका मतलब one unit is equals to four years. Done. तो ये जो वन यूनिट की वैल्यू आई है ये आती है आपको पता है फर्स्ट वाला जो रेशियो है उसके लिए। तो वन यूनिट की वैल्यू आपके सामने आ गई, तो दो, बारह और पंद्रह यूनिट की वैल्यू भी आप बता दोगे, मतलब तीनों की प्रेजेंट age भी आप बता दोगे। अब हमें क्या पूछ रहा है वो देखते हैं।
हमें पूछ रहा है कि the ratio of the age of the grandfather to that of the grandson 12 years from now will be, ठीक है। तो ग्रैंडसन कौन है? ये रहा। ग्रैंडफादर कौन है? ये रहा, ठीक है। तो वन यूनिट की वैल्यू किसके बराबर आई? फोर के बराबर। क्यों? क्योंकि दो और एक, एक, बारह और ग्यारह, एक, पंद्रह और चौदह, एक का डिफरेंस आ रहा है, और वो एक का डिफरेंस आ रहा है क्योंकि हम चार साल पीछे जा रहे हैं। तो एक का मतलब चार साल, तो दो का मतलब आठ साल, पंद्रह का मतलब कितना, सॉरी एक का मतलब चार है ना, ठीक है, दो का मतलब हो गया आठ, और पंद्रह का मतलब कितना हो गया? साठ साल। कब का? आज का। हमें कब जाना है? बारह साल बाद जाना है। तो बारह साल बाद दादाजी कितने के हो गए? सेवेंटी टू के। बारह साल बाद पोता कितने का हो गया? बीस का, ठीक है। तो हमें ये रेशियो बताना है, किसका रेशियो बताना है? Grandfather to that of the grandson, ठीक है। तो सेवेंटी टू और ट्वेंटी का रेशियो आपको बताना है। आ गया सिंपल सा, तो कर लेते हैं इसको, कितना आ जाएगा? छत्तीस और दस, फिर अठारह और पांच, जो कि हमें रेशियो दिख रहा है कौन सा? सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। चलिए ये था क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठवां, अच्छा सवाल था। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नौ नंबर के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर नौ देखिए। ए कहता है यदि आप मेरी अपनी आयु उलट दें तो अंक मेरे भाई की आयु को दर्शाता है, ठीक है। बेशक वह मुझसे वरिष्ठ है, वरिष्ठ है मतलब वो बड़ा है उससे एज में, और हमारी उम्र के बीच का अंतर उनकी राशि का ग्यारहवां हिस्सा है, ठीक है। किसकी राशि का? Our age is one eleventh of their sum, अच्छा उनके टोटल का। Then age brother age is, तो ए के भाई की आयु क्या है? क्वेश्चन क्या है थोड़ा समझते हैं हम। ए कहता है अगर आप मेरी आयु को उलट दें तो अंक जो है मेरे भाई की आयु को दर्शाते हैं। फॉर एग्जाम्पल ए की आयु बारह साल है फॉर एग्जाम्पल, तो इसके डिजिट्स क्या है? एक और दो, इसको रिवर्स कर दो मतलब पीछे से लिख दो दो और एक, तो ये क्या बन गया? इक्कीस। तो ये ए की भाई की एज को शो कर रहे हैं और ये ए की एज को शो कर रहे हैं। एक तो ये रिलेशन दे रखा है। दूसरा ये रिलेशन कह रहा है कि उसका भाई जो है वो उससे सीनियर होगा, ठीक है। तीसरा क्या बोल रहा है, हमारी उम्र के बीच का अंतर, मतलब ये जो डिफरेंस आएगा, ये डिफरेंस जो है उनकी एज का जो टोटल होगा उसका इलेवेंथ पार्ट होगा, ठीक। तो ये सारी शर्तें जहां पर लग जाएगी वही ऑप्शन हमारा सही होगा। तो इसको हम ऑप्शन से ही करेंगे, क्योंकि अगर यूनिट मानकर करें, जैसे कि कोई नंबर मानते हैं तो यूनिट डिजिट पर एक्स, टेंस डिजिट पर टेन वाई लिखते हैं, तो वो थोड़ा लंबा प्रोसेस हो जाएगा। हम ऑप्शन से कर लेते हैं, ज्यादा सही रहेगा।
पहला ऑप्शन लेते हैं, कितना है? पैंतालीस, ठीक है। ये किसके लिए है ऑप्शन? ये है ए के भाई की age के लिए, ठीक है। तो ए के भाई की age कितनी आई? पैंतालीस। तो ए की age क्या रही होगी? इसको रिवर्स, ये जो 45 है ये ए की age को रिवर्स करने पर आया होगा, तो इसको फिर से रिवर्स कर लूं तो ए की age आ जाएगी, तो ए की age कितनी आ रही है? चौपन। तो ये तो आंसर होगा नहीं, क्यों? क्योंकि इस ऑप्शन के हिसाब से तो ए बड़ा हो रहा है, जबकि बड़ा कौन है? ए का भाई है, ठीक है, ये है उसका ब्रदर। दूसरा ऑप्शन उठाते हैं, कितना है दूसरा? चौपन। तो फिर ए की age क्या है? इसका रिवर्स कितना? पैंतालीस, क्योंकि ए की age का रिवर्स ये है ना, तो इसका रिवर्स ए की age है, बात वही है, ठीक है। तो पहली शर्त हो गई, रिवर्स हो गया, और ए का भाई बड़ा होना चाहिए था, तो 45 से चौपन बड़ा ही है, ठीक है। फिर कह रहा है कि हम दोनों की age का डिफरेंस, तो इसका डिफरेंस ले लो, 45 और चौपन का कितना आ रहा है? 9। ये जो डिफरेंस है ये हमारी age का टोटल का इलेवेंथ पार्ट होना चाहिए, तो इनकी टोटल कर लो 9 और 9, इसका इलेवेंथ पार्ट कर लो 9, तो इसका मतलब बराबर है, इसका मतलब आगे कहीं नहीं जाना, सेकंड ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। जो स्टेटमेंट कहा गया उस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन मैच कर रहा है, इसका मतलब आंसर हमारा आ चुका है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, यदि ए और बी की वर्तमान आयु का अनुपात 10 और 13 का है, ठीक है, और 10 वर्ष पहले, देखिएगा ए और बी की प्रेजेंट ए का age का रेशियो गिवन है टेन रेस टू थर्टी, दस वर्ष पहले ए की आयु और 10 वर्ष बाद बी की आयु का अनुपात आठ अनुपात पंद्रह है, तो 10 वर्ष बाद ए की आयु और 10 वर्ष पहले बी की आयु का अनुपात क्या होगा? काफी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए ये ए है और ये बी है, रेशियो कब का दे रखा है? प्रेजेंट का, कितना 10 और कितना 30, यह है एट प्रेजेंट, वर्तमान की बात कर रहा है वो, ठीक है। अब आपको रेशियो दे रखा आगे 10 वर्ष पहले ए की आयु, 10 वर्ष पहले मतलब यहां चले जाते हैं, ये हो गया 10 इयर्स अगो, ठीक है, और क्या बोल रहा है 10 वर्ष बाद, तो यहां चले जाते हैं आफ्टर 10 इयर्स, ठीक है, यहां तक। चलिए, तो 10 वर्ष पहले ए की आयु और 10 वर्ष बाद बी की आयु का अनुपात कितना है? 8 और 15। तो 10 वर्ष पहले मतलब ए की आयु 8 और 10 वर्ष बाद बी की आयु कितनी है? 15, रेशियो के तौर पर हमारे सामने आ चुकी है, ठीक है। अब हमें पूछ क्या रहा है? हमें पूछ रहा है 10 वर्ष बाद ए की आयु मतलब ये प्रश्न चिन्ह, और हमें पूछ रहा है 10 वर्ष पहले बी की आयु मतलब ये जो प्रश्न चिन्ह है ये, तो इसका और इसका रेशियो पूछा जा रहा है। निकाल लेते हैं कैसे, देखिएगा। आप देख सकते हो यहां से यहां कितने साल का गैप है? 10 साल का।
और आठ से दस कितने यूनिट? दो यूनिट बढ़ चुका है और दो यूनिट दस साल के बराबर है। क्यों? क्योंकि ये दस साल पहले है और अब आ रहा हूं तो दस साल आगे ही जा रहा हूं, तो यूनिट बढ़नी ही चाहिए। ठीक है, यहां से यहां कितने साल का गैप है? ये प्रेजेंट की कंडीशन है, ये दस साल बाद की कंडीशन है, मतलब दस साल का गैप है। और यहां से यहां यूनिट में कितना गैप है? दो साल का। ठीक है, तो इसका मतलब ये दो साल भी दस साल, ये दो यूनिट भी दस साल के बराबर और ये दो यूनिट भी दस साल के बराबर, तो हमें ये तो पता चल गया तीनों रेशियो में कि दो यूनिट का मतलब दस साल है, या फिर यूं कह दूं दस साल का मतलब दो यूनिट है। परफेक्ट है, ठीक है। तो अब हमें कहां जाना है? हमें जाना है प्रेजेंट से दस साल पीछे। तो दस साल का मतलब दो यूनिट बोल दिया हमने पूरे सवाल में ही, तो तेरह में दो यूनिट कम कर दो क्योंकि पीछे जाना है, तो ये आ गया ग्यारह। और हमें कहां जाना है? यहां पर, मतलब प्रेजेंट से दस साल आगे। ठीक है, तो हमें ये तो पता चल गया दो यूनिट का मतलब दस साल या फिर दस साल का मतलब दो यूनिट, दोनों एक ही बात है इस वाले क्वेश्चन में। तो मैं प्रेजेंट से दस साल आगे जा रहा हूं, मतलब दो यूनिट आगे जाऊंगा, तो दस से दो यूनिट आगे जाऊंगा कितना हो जाएगा? बारह। तो मेरा सवाल यही था कि दस साल बाद ए जो कि बारह बता रहा है और दस साल बाद, दस साल पहले बी जो कि ग्यारह बता रहा है, इस रेशियो की वैल्यू पूछी थी, तो बारह अनुपात ग्यारह आ रही है, जो कि सिर्फ और सिर्फ पहला ऑप्शन हमारा मैच कर रहा है। चलिए, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन के बारे में। क्या कह रहा है इलेवन देखिए, मीना की दस साल पहले शादी हुई थी, ठीक है, आज उसकी आयु प्रेजेंट में उसकी जो age है उसके विवाह के समय उसकी आयु का सात बटा पांच गुना है, ठीक है। उसकी पुत्री जो है उसकी आयु, उसकी पुत्री की आयु, उसकी जो डॉटर है उसकी age, उसकी आयु मतलब मीना की आयु की एक बटा पांच है, ये भी ठीक है। तो इसका मतलब पहले मीना की age निकालेंगे, उसका वन बाई फाइव करेंगे तो उसकी डॉटर की age आ जाएगी। पांच वर्ष बाद मीना की आयु उसकी पुत्री की आयु से कितना अनुपात रखेगी, ठीक है। तो मीना की प्रेजेंट age क्या है नहीं पता, तो मान लेते हैं मीना की आज की age क्या है, एम है, ठीक है। दस साल पहले शादी हुई, तो इसका मतलब, इसका मतलब यह है कि आज एम है तो दस साल पहले शादी हुई मतलब एम माइनस दस की थी तब शादी हुई, ठीक है। आज उसकी आयु उसके विवाह के समय आयु की सात बटा पांच गुना, आज उसकी आयु कितनी है, एम है। उसकी विवाह के समय आयु कितनी है, सात बटा, सॉरी विवाह के समय आयु कितनी है, एम माइनस टेन है। आज उसकी जो age है वो विवाह के समय जो age है उसका सात बटा पांच है, तो इसका मतलब जो उसकी शादी के समय age है उसका सेवन बाई फाइव कर दूं तो उसकी प्रेजेंट age निकल कर आ जाएगी, जो कि हमने एम मान रखी है। परफेक्ट है। तो यहां से एम की वैल्यू निकालते हैं सबसे पहले। फाइव उधर चला जाएगा तो फाइव एम हो जाएगा, बिल्कुल ठीक है। सेवन अंदर जाएगा तो सेवन एम हो जाएगा, सेवन एम में से ये फाइव एम जाएगा तो टू एम हो जाएगा। फिर ये सेवन अंदर जाएगा तो टेन से मल्टीप्लाई होकर सेवेंटी हो जाएगा, जो कि किसका है, माइनस का, तो उधर जाकर किसका हो जाएगा, प्लस का।
ये कट गया तो कितना आ गया पैंतीस। तो मीना जो है वो आज कितने साल की है? पैंतीस साल की। ठीक है, आगे क्या बोल रहा है, उसकी पुत्री की आयु उसकी आयु का एक बटा पांच है। तो उसकी जो डॉटर है उसकी जो age है पैंतीस, उसका एक बटा पांच कर ले तो उसकी डॉटर कितने साल की है? सात साल की है। सही है, ठीक है। तो पांच वर्ष बाद मीना की आयु और उसकी पुत्री की आयु का अनुपात क्या होगा? तो पांच साल बाद मीना पैंतीस की आज है तो पांच साल बाद चालीस की हो जाएगी। मीना की बेटी आज सात साल की है तो पांच साल बाद बारह की हो जाएगी। चालीस और बारह का अनुपात ले लेते हैं तो चालीस और बारह का अनुपात कितना आ जाएगा? दस और तीन का, मतलब फर्स्ट ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। चार से काट लेंगे इसको तो दस अनुपात कितना आ जाएगा? तीन। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, उसके बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए। एक पिता और उसके पुत्र की वर्तमान आयु का योग कितना है? 99 है। ठीक है, जब पिता की आयु अब जितनी थी उस समय उसकी आयु पुत्र की आयु की चार गुनी थी। ठीक है, तो पुत्र और पिता की वर्तमान आयु का अनुपात कितना है? ठीक है, देखते हैं। देखिए ऑप्शन से करते हैं, दोनों की age का वर्तमान प्रेजेंट में टोटल कितना है? 99 है। रेशियो कब का पूछा है? प्रेजेंट का ही पूछा है, तो इसका मतलब जो भी रेशियो होगा वो 99 में कंप्लीटली डिविजिबल होगा। चलिए तो सात और चार हम देखते हैं कितना होता है। सात और चार ग्यारह होता है, तो 99 अपॉन 11 कंप्लीटली डिविजिबल हो रहा है 9। और भी देखते हैं कहीं हो रहा है क्या। पांच और सात कितना होता है? बारह नहीं हो रहा। आठ और पांच कितना होता है? तेरह नहीं हो रहा। तीन और आठ कितना होता है? नौ दस ग्यारह, ये भी हो रहा है। ठीक है, इन दोनों में से हमें कोई एक ऑप्शन जो है वो सही लग रहा है, बाकी वो दोनों तो नहीं होंगे। ठीक है, तो ये कितना हो गया? नौ। तो अगर फर्स्ट वाला ऑप्शन लेते हैं तो चार से गुणा करूं तो कितना हो गया? छत्तीस। ठीक है, ये तो नौ ही है। फिर सात से गुणा करूं तो कितना हो गया? तिरसठ, सिक्सटी थ्री। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये आ गया किसका? पिता और उसके पुत्र की वर्तमान आयु। जब पिता की आयु अब जितनी है तो ठीक है, तो पुत्र और पिता, पुत्र और पिता है तो इसमें मतलब पहले वाली age किसकी है? पुत्र की, और सेकंड वाली age किसकी है? पिता की। ये तो हो गई सन और ये हो गया उसका फादर। परफेक्ट है, ठीक है। तो 36 और तिरसठ आ रहा है। अब एक और कंडीशन दे रखी है, वो देखते हैं क्या होती है। जब पिता की आयु अब जितनी थी उस समय उसकी आयु पुत्र की आयु की चार गुनी थी। ठीक है, ये वाला ऑप्शन भी लेते हैं एक बार। ये ग्यारह आएगा तो ग्यारह नौ इंटू तीन करूंगा तो कितना आएगा? सत्ताईस आएगा। ठीक है, और नौ इंटू कितना आठ करेंगे तो कितना आएगा? सेवेंटी टू आएगा।
ठीक है, चलिए, तो चार गुने की बात कर रहा है, तो चार गुने की बात कर रहा है, यही बोल रहा है ना, पिता की आयु चार गुनी थी, तो अगर हम बात करें चार गुने के लिए, तो जब पिता की आयु अब जितनी थी उस समय पुत्र की आयु की चार गुनी थी, तो पुत्र की आयु की चार गुनी हम देखें तो इसका मतलब जब अगर इसको छत्तीस तिरसठ को कम करें छत्तीस में और फिर इसका रेशियो देखें तो चार गुना वन रेस टू फोर का आना चाहिए, तो ये ऑप्शन मैच कर रहा है आपका कौन सा, पहला, वही सही होगा। सत्ताईस और सेवेंटी टू जो है वो ऑप्शन आपका सही नहीं होगा। ठीक है, चलिए, तो ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, देखिएगा, इसको थोड़ा सा इंग्लिश जो है उसमें देखिएगा, वहां से ही लिखा हुआ है ग्यारह से एक बटा नौ परसेंट। चलिए, आपको कह रहा है क्वेश्चन नंबर तेरहवा, जो कि हमारी आज की Class का लास्ट क्वेश्चन है। ठीक है, ग्यारह खिलाड़ियों की टीम का औसत आयु कितना है, उनतीस। टोटल आप निकाल लोगे उनतीस इंटू ग्यारह से। यदि कप्तान और उप कप्तान की आयु को हटा दिया जाए, दो लोगों को निकाल दिया तो ग्यारह में से दो कम हो गए, नौ रह गए, तो शेष खिलाड़ियों का औसत कितना है, छब्बीस। ठीक है, तो इनके टोटल में से उनके टोटल को घटाएंगे, मतलब ग्यारह खिलाड़ियों के टोटल में से नौ खिलाड़ियों के टोटल को घटाएंगे तो कैप्टन और वाइस कैप्टन की age का टोटल आ जाएगा। ठीक है, यदि उप कप्तान की आयु कप्तान की आयु से ग्यारह से एक बटा नौ परसेंट कम है तो कप्तान की आयु ज्ञात करें। अभी बता देते हैं, ग्यारह से एक बटा नौ को हम लिख सकते हैं एक बटा नौ परसेंटेज को फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं पता है, नौ का ग्यारह से निन्यानवे प्लस एक करोगे सौ, सौ बटा नौ है, परसेंटेज हटेगा तो नौ सौ हो जाएगा, तो डबल जीरो से डबल जीरो जाएगा, वन बाई नाइन आ जाएगा। ठीक है, ग्यारह खिलाड़ियों का औसत कितना है, उनतीस, तो टोटल कितना है, उनतीस का ग्यारह से गुणा कर लो, नौ आ गया, नौ और दो कितना ग्यारह, एक इसको दोगे तो तीन सौ उन्नीस आ गया। ठीक है, कैप्टन और वाइस कैप्टन को हटा दिया तो कितने खिलाड़ी रह गए, नौ खिलाड़ी रह गए। और उनका अगर मैं बात करूं एवरेज कितना है, छब्बीस है, तो ये लीजिए छब्बीस, तो टोटल कितना हो गया, आठ दूनी नौ इंटू दो कितना अठारह, और छह इंटू नौ कर लेंगे कितना हो गया फिफ्टी फोर। ठीक है, तो ये चार आठ और पांच कितना आ गया आपके पास तेरह, और ये कितना दो। चलिए दो सौ चौंतीस। अब अगर इसमें से इसको माइनस करूं तो उन दोनों का टोटल आ रहा है, किस किस का, कैप्टन प्लस वाइस कैप्टन की age का टोटल आ जाएगा। कर लेते हैं, दो सौ चौंतीस है और ये तीन सौ उन्नीस है, तो चौंतीस और छह करोगे तो चालीस हो जाएगा, तो इसका मतलब साठ और ये सिक्सटी सिक्स और सेवेंटी, एटी सिक्स, एटी फाइव आ जाएगा। दोनों का टोटल कितना आ गया, एटी फाइव आ गया age का। ठीक है, अब हमें एक रिलेशन दे रखा है क्या, यदि उप कप्तान की आयु कप्तान की आयु से एक बटा नौ या फिर ग्यारह से एक बटा नौ परसेंट कम है तो देखिए ग्यारह से एक बटा नौ को हम वन बाई नाइन लिख सकते हैं। लैंग्वेज को समझने की कोशिश कीजिएगा, यदि उप कप्तान की आयु कप्तान की आयु से, तो ये age किसकी हो गई? कैप्टन की। रेशियो के तौर पर नौ का ग्यारह से एक बटा नौ परसेंट कितना हो गया? एक कम है तो इसका मतलब वाइस कैप्टन की age नौ में एक यूनिट कम कितनी यूनिट हो गई? आठ यूनिट हो गई। ठीक है, चलिए, तो दोनों के लिए हमारे पास रेशियो आ गया एट और नाइन का, दोनों की टोटल आ गई एटी फाइव। तो बस एटी फाइव को एट और नाइन के रेशियो में ब्रेक कर लेते हैं। एट और नाइन को ऐड कर लो, कितना हो गया? सेवनटीन। किसके बारे में पूछ रहा है आपको? कैप्टन के बारे में, मतलब नौ की वैल्यू पूछ रहा है। कितना आएगा? फोर्टी फाइव, मतलब बी ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल सही होगा। The average age of a husband and wife who were married seven years ago was 26 years at the time of their marriage. ठीक है। The average age of the family consisting of husband, wife and a child born during the interval is 23 years today. Then the age of the child is. एक पति और पत्नी की औसत आयु जिनकी शादी सात वर्ष पहले हुई थी, उनकी शादी के समय 26 साल थी। तो एवरेज कितना था? 26 साल। किसका? हस्बैंड और वाइफ का। कब? जब शादी हुई, और शादी कब हुई? सात वर्ष पहले। तो इसका मतलब दो जनों का एवरेज 26 है, तो टोटल कितना होगा? बावन। कब का? जब का एवरेज है, और एवरेज कब का है? शादी के समय का, और शादी कब हुई? सात साल पहले। तो आज की तारीख में दोनों का टोटल क्या होगा? प्लस सात प्लस सात कर दो, प्लस फोर्टीन कर देते हैं, तो इसका मतलब बावन में चौदह जोड़ देते हैं, तो कितना हो जाएगा? सिक्सटी सिक्स। दोनों का आज का टोटल कितना है? सिक्सटी सिक्स। ठीक है, क्या बोल रहा है अब? ये कह रहा है कि इस अंतराल के समय उनके एक बच्चा हुआ, जिससे कि आज पूरे परिवार का जो एवरेज है वो कितना है? ट्वेंटी थ्री है। यही बोल रहा है ना। The average age of the family husband wife and a child born during the interval is twenty three years today. आज की तारीख में तेईस है, तो तेईस एवरेज है, तीन लोगों का है, तो टोटल कितना होगा? मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो कितना हो जाएगा ये? सिक्सटी नाइन। ये तीन जनों का टोटल है आज का, ये दो जनों का टोटल है आज का, तो तीन जनों के टोटल में से दो जनों का टोटल जाएगा तो एक जने की वैल्यू आएगी, और वो एक जना कौन होगा? जो नया आया है, और नया कौन आया? जो भी बच्चा है वो, तो वही आपको पूछ रहा है वो कितने साल का है, तो साफ दिख रहा है आपको कितने साल का है, तीन साल का, मतलब चौथा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल सही है। चलिए, ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, जो कि हमारी सीरीज का क्वेश्चन नंबर कौन सा था? फोर्टीन, और आज की क्लास का कौन सा है? फर्स्ट क्वेश्चन। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपको देखिएगा, फिफ्टीन आपको कह रहा है चार वर्ष पूर्व पांच सदस्यों के परिवार की औसत आयु कितनी थी? इक्कीस वर्ष थी। ठीक है, एक बच्चे का जन्म होने पर 21 वर्ष एक मिनट, इंग्लिश में देखते हैं 21 इयर्स 4 मंथ, 21 वर्ष 4 महीने थी, सही है, ठीक है। चार वर्ष पूर्व पाँच सदस्यों के एक परिवार की औसत आयु 21 वर्ष 4 महीने थी। एक बच्चे का जन्म होने पर परिवार की औसत आयु होती है वही आज, वही एवरेज है जो पहले था, तो बच्चे की वर्तमान आयु कितनी है? देखिए, a baby having been born the average age of the family is the same today, वही एवरेज है जो पहले था, तो present age of the baby is, ठीक है बता देते हैं, पाँच सदस्य है, बिल्कुल है, एवरेज कितना बताया गया है 21 वर्ष चार महीने, तो चार महीनों को साल में चेंज कर लेते हैं, तो आपको पता है चार महीनों को साल में चेंज करोगे तो बारह का भाग दोगे तो कितना आएगा एक बटा तीन, तो कुल मिलाकर कितना एवरेज हो गया इक्कीस सही एक बटा तीन। तो इसको अगर ढंग से लिखें तो क्या लिख सकते हैं तीन, इक्कीस का तीन से कर लेते हैं कितना तिरसठ, और ये कितना चौसठ बटा तीन, ठीक है। तो ये एवरेज है चौसठ बटा तीन कितनों का, पाँच लोगों का, तो टोटल कितना होगा पाँच से गुणा कर लेते हैं, परफेक्ट है। चलिए, तो ये टोटल आया पाँच लोगों का, कब आया चार साल पहले, ठीक है। तो आज की तारीख में क्या होगा, आज की तारीख में पाँच सदस्यों में से हर एक सदस्य की आप एज जो है ऐड कर लो, कितनी ऐड कर लो, चार चार ऐड कर लो, तो पाँच सदस्यों की ऐड करोगे तो प्लस क्या करना पड़ेगा ट्वेंटी, तो ये उन सबका प्रेजेंट का टोटल हो गया, ठीक है। अब ये आज की तारीख में प्रेजेंट का टोटल हो गया। अब जो ये टाइम इंटरवल निकला है चार साल का, इस टाइम इंटरवल में एक बच्चे का जन्म हुआ है और आज पूरी फैमिली में पाँच मेंबर की जगह कितने मेंबर हो गए, छह मेंबर हो गए। एवरेज क्या रहा है, वही रहा है जो पहले था, और पहले का एवरेज कितना था चौसठ बटा तीन, तो एवरेज चौसठ बटा तीन है आपका छह लोगों का, तो टोटल कितना होगा, गुणा कर लेते हैं, तो टोटल आ गया हमारे पास कितना, चौसठ का डबल कर लेते हैं 128 वर्ष इन छह लोगों का, जिसमें बच्चा भी शामिल है, और ये पाँच लोगों का टोटल है आज का। तो छह लोगों के टोटल में से पाँच लोगों का टोटल घटा देते हैं तो हमारा जो बच्चे की आयु पूछी जा रही है वो निकल कर आ जाएगी, ठीक है। तो माइनस करते हैं इसको, पहले तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। इसको सॉल्व क्या करें, ये लीजिए चौसठ का ये करोगे कितना हो गया छह पंजे तीस और पांच चौक बीस, तीन सौ बीस, और तीन इंटू दो कितना हो गया आपके साठ, तीन सौ बीस, तीन सौ अस्सी बटा कितना हो गया ये तीन, ठीक है। अब इसको कर लेते हैं, तो डेफिनेटली ये एज ज्यादा होगी, ठीक है ना, क्योंकि छह लोगों की है तो इसमें से इसको माइनस करेंगे तो 128 माइनस आप ये करोगे नौ दस ग्यारह आ रहा है, ठीक है, तो ये तो तीन ही रहेगा, ये तीन सौ अस्सी ही रहेगा, पता है आपको, ये सीधा माइनस करके ही लिखते हैं। एक सौ अट्ठाईस, बारह, चौबीस, छत्तीस, तीन सौ साठ और आठ तीन चौबीस, तीन सौ साठ और चौबीस कर लेते हैं तो तीन सौ साठ और चौबीस कितना हो जाएगा तीन सौ चौरासी, और ये कम करते हैं तो चार बटा तीन, ठीक है। फोर बाई थ्री कर लेते हैं तो एक साल तो पूरा पूरा होगा, तो ये आंसर नहीं होगा।
डेढ़ भी पूरा नहीं आ रहा है क्योंकि थ्री बाई टू होता तो डेढ़ आता, वन ईयर भी पूरा नहीं है, तो एक ही ऑप्शन बच रहा है, एक साल चार महीने, यही हमारा आंसर होगा। और अगर इसको करके देखें तो क्या आ रहा है, एक से ही एक बटा तीन मतलब एक साल पूरा, और एक बटा तीन जो महीनों में चेंज करना है तो बारह से गुणा करोगे तो तीन चौक बारह होगा, तो एक साल पूरा और चार महीने, मतलब फोर्थ ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, एक परिवार के सात सदस्यों की औसत आयु पैंतीस वर्ष है, ठीक है। अगर सबसे छोटा सदस्य जुड़वा है और उनकी उम्र पंद्रह साल है, ठीक है, दो बच्चे जुड़वा है जिनकी उम्र पंद्रह और पंद्रह है, ध्यान रखना साढ़े सात और साढ़े सात नहीं है, पंद्रह और पंद्रह है, ठीक है, क्योंकि जुड़वा है ना तो एक पंद्रह का है तो दूसरी, दूसरा भी पंद्रह का है। फिर क्या बोल रहा है आपको, फिर क्या था कि जन्म के समय परिवार के सदस्यों की औसत आयु वर्षों में क्या है, ठीक है, हिंदी में थोड़ा इंग्लिश में देखते हैं इसको। तो आपको क्या पूछा है, then what was the average age in number of years of the family members at the time of the birth of the twins, ठीक है, ये यूँ कह रहा है आपको ये बताना है जब जुड़वा बच्चों का जन्म हुआ तब फैमिली की एवरेज age कितनी थी। अगर फैमिली में आज सात मेंबर है जिनका एवरेज पैंतीस साल है और सबसे छोटे जो सदस्य हैं वो जुड़वा है और उनकी age कितनी है पंद्रह, दोनों की टोटल पंद्रह नहीं है, एक पंद्रह का है तो दूसरा भी पंद्रह का है क्योंकि दोनों ट्विंस है, ठीक। चलिए तो मेंबर कितने हैं सात, कितना है एवरेज पैंतीस, तो टोटल कितना हो जाएगा आप पैंतीस सात इक्कीस और दो सौ दस और सात पंजा पैंतीस, दो सौ दस और पैंतीस दो सौ पैंतालीस, ये सबका टोटल हो गया प्रेजेंट का, ठीक है। हमें जाना है कब, हमें जाना है जब ट्विंस का जन्म हुआ था उस समय। तो ट्विंस का जन्म कब हुआ, पंद्रह साल पहले हुआ, तो इसका मतलब दो जने हैं तो दोनों की age पंद्रह पंद्रह है, तो दो जनों की age कम कर दो तो तीस कम कर दो, तो दो सौ पैंतालीस में से हमने तीस कम कर दिया तो कितना बचा दो सौ पंद्रह। ये कितने लोगों का टोटल बचा, सात लोग थे, दो सदस्य कम कर दिए तो इसका मतलब पाँच लोगों का टोटल बचा दो सौ पंद्रह। अब इन पाँच का क्या निकालना, एवरेज, तो पाँच से डिवाइड कर लेते हैं, चार बार और तीन बार फोर्टी थ्री आएगा, तो फोर्टी थ्री ऑप्शन में नहीं दिख रहा है क्या, यहाँ पर गड़बड़ की हमने कुछ, पंद्रह और पंद्रह कितना तीस, तो तीस ठीक है, दो सौ पंद्रह ये सात की जगह पाँच लोग हो गए, ये भी ठीक है, पाँच से चार बार, पाँच से तीन बार फोर्टी थ्री, ये भी ठीक है। सात सदस्यों की औसत आयु पैंतीस वर्ष है, दो सौ दस और पैंतीस, ये भी दो सौ पैंतालीस ठीक है। चलिए ऑप्शन मैच नहीं कर रहा तो हो सकता है ऑप्शन गलत हो, तो फोर्टी थ्री जो है इसको हम सही कर लेते हैं, तो हमारा सेकंड ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर हमारा सेवनटीन उसके बारे में। क्या कह रहा है सेवनटीन देखिए। पुत्र के विवाह के समय माता पिता और पुत्र की औसत आयु बयालीस वर्ष थी। कितने लोग हो गए? तीन लोग, ठीक है। एक वर्ष के बाद एक शिशु का जन्म हुआ, एक वर्ष के बाद एक शिशु का जन्म हुआ और विवाह के छह वर्ष बाद, ध्यान रखना, विवाह के छह वर्ष बाद परिवार की औसत आयु छत्तीस वर्ष हो जाती है। तो विवाह के छह वर्ष बाद परिवार परिवार का मतलब क्या हो गया? उस फैमिली के सारे मेंबर तो उस फैमिली में कौन कौन हो गया फिर? उस फैमिली में माता, पिता और पुत्र तो पहले थे ही, शादी हुई तो पुत्र, वधु मतलब उसके लड़के की वाइफ प्लस एक जो बच्चा आ रहा है वो तो टोटल तीन और वो दो, पाँच लोग अब फैमिली में हो चुके हैं, ठीक है। उनका एवरेज कितना है? छत्तीस है। तो विवाह के समय वधु की मतलब उसकी वाइफ की age क्या थी वो हमें बतानी है, ठीक है। मदर, फादर और जो सन है, ठीक है, या ये बोल सकते हैं, सन ही बोल देते उसको बेबी बोल देंगे, तो सन जो है शिशु के लिए बेबी भी यूज़ कर लेंगे। मदर, फादर और सन इन तीनों का औसत कितना है? बयालीस, तो टोटल कितना होगा? बयालीस इंटू तीन, चार तीन बारह और ये छह, ठीक है, एक सौ छब्बीस वर्ष होगा। कब होगा? पुत्र के विवाह के समय, ठीक है। तो मान लेते हैं आज पुत्र की शादी हुई होगी, वर्तमान में मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। एक वर्ष के बाद एक शिशु का जन्म हुआ, ठीक है, और विवाह के छह वर्ष के बाद परिवार की औसत आयु छत्तीस वर्ष थी, छह वर्ष बाद। तो इन तीन का टोटल आज 126 है, तो छह साल बाद कितना होगा? तीनों की आयु छह छह और बढ़ जाएगी, तो कुल मिलाकर आप कितना जोड़ दोगे? 18। तो 126 में 18 जोड़ लो, तो 126 में 136 और ये चार, चालीस और चौवालीस, एक सौ चौवालीस हो गया इन तीनों का टोटल। कब? छह वर्ष बाद का, ठीक है। चलिए ठीक है। अब एक वर्ष के बाद जो है शिशु का जन्म हुआ, तो एक वर्ष के बाद शिशु का जन्म हुआ, आज से एक वर्ष बाद हुआ, तो इसका मतलब जबकि ये age ले रहा हूं मैं छह वर्ष बाद की, तो उस समय जो शिशु है, जो बेबी है, वो कितने साल का हो चुका? पांच साल का, ठीक है। तो पांच साल का, तो ये भी age ऐड कर देते हैं, तो ये आ गई 149, परफेक्ट है। अब इसमें किसकी age अभी तक नहीं ऐड हुई हुई है? इसमें age अभी तक ऐड जो है इस लड़के की वाइफ जो है उसकी नहीं हो रखी है, तो उसको हम डब्ल्यू से लिख लेते हैं, ये लीजिए प्लस डब्ल्यू। तो इन पूरी फैमिली के टोटल के बारे में बात कर लूं तो पूरी फैमिली में लोग कितने हो जाएंगे? तीन लोग पहले थे, दो लोग और जुड़ गए, पांच लोग हो गए, तो एवरेज कितना है? छत्तीस, तो टोटल कितना होगा? छत्तीस इंटू कितना? पांच, ठीक है। तो पांच तीन पंद्रह, एक सौ पचास और छह इंटू पांच कितना? तीस, तो एक सौ अस्सी, तो एक सौ पचास और तीस कितना हो गया? एक सौ अस्सी वर्ष हो गया। अब ये एक सौ अस्सी वर्ष इन सब के टोटल के बराबर है, तो एक सौ पैंतालीस और पांच कितना हो गया आपके? वन फोर्टी नाइन, और वो कितना है? वन एटी, तो वन फोर्टी नाइन उधर जाकर वन एटी में लेस हो जाएगा, तो कितना बच जाएगा आपके पास? फिफ्टी और थर्टी वन, तो वाइफ की age आ जाएगी थर्टी वन। कब की? छह वर्ष बाद की। कब से? शादी से छह वर्ष बाद की, ठीक है। तो हमें क्या पूछ रहा है? शादी के समय उसकी age पूछ रहा है, तो इसमें से छह साल कम कर दूं तो आंसर आ जाएगा कितना? पच्चीस, मतलब सी ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल सही होगा।
ठीक है, चलिए ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18 के बारे में। वो क्या कह रहा है देखिएगा। एक परिवार के 21 सदस्यों की औसत आयु 32 वर्ष है। 21 सदस्य है फैमिली के अंदर, देखिएगा उनका एवरेज है 32, तो टोटल आप निकाल सकते हैं। अभी देखेंगे कैसे आएगा। यदि दो व्यक्तियों में से प्रत्येक की आयु 56 वर्ष है, हर एक व्यक्ति 56 वर्ष का है, तो दोनों जने मिलाकर कितने हो गए 112 वर्ष के। ठीक है, वो समूह छोड़ देते हैं तो 21 में से दो जने चले जाएंगे तो 19 रह जाएंगे। और 20 वर्ष का एक और व्यक्ति छोड़ देता है तो टोटल 3 लोगों ने छोड़ दिया, तो 21 में से 3 लोगों ने छोड़ दिया तो 18 लोग रह गए। जो तीनों गए उनका टोटल पता है, दो जने जो कि छप्पन छप्पन के हैं तो 112 के, तो ये हो गए, और 20 का और चला गया तो 132 साल कम कर देंगे जो भी टोटल होगा 21 लोगों का उसमें से। तो आपको क्या बोल रहा है, शेष व्यक्तियों की औसत आयु क्या होगी, सिंपल सा है, बता सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। 21 लोगों का एवरेज 32 है तो टोटल कितना होगा, टोटल आप इसको गुणा करोगे तो पता चल जाएगा। तो 32 का डबल कर लो कितना होता है चौसठ, छह सौ चालीस, ठीक है, और फिर 32 का एक से कर लो तो 32 ही होगा, तो ये लीजिए, तो ये टोटल आ गया आपके सामने 672, ठीक है, ये आ गया इनका टोटल मल्टीप्लाई करने पर। अब आपको कह रहा है दो लोग गए जिसमें से हर एक 56 साल का है, तो 56 और 56 कितने के चले गए 112 के, फिर 20 साल का एक और चला गया तो टोटल कितने 132 साल के चले गए, तो ये माइनस कर देंगे उस टोटल में से, तो 672 में से 132 हम लेस कर लेते हैं, तो हमें दिख रहा है कितना आ रहा है 0 4 और ये 5, ठीक है। चलिए 540 कितने लोगों का टोटल है, जितने लोग अब बचे कितने थे 21, 2 और 1 3 जने चले गए तो बच कितने गए 18। तो एवरेज पूछा है तो 540 टोटल है 18 लोगों का, तो 18 से डिवाइड कर देंगे आंसर आ जाएगा। कितनी बार जाएगा 18 से चौपन 3 बार और 0 यूं का यूं, तो सी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 19 देखिए। 10 वर्ष पूर्व 5 सदस्यों के परिवार की औसत आयु 38 वर्ष थी, अब 2 नए सदस्य जुड़ते हैं, ठीक है, जिनकी उम्र में 8 साल का अंतर है, ठीक है। यदि परिवार की वर्तमान औसत आयु वही है जो 10 वर्ष पहले थी, तो नए युवा सदस्यों की आयु क्या है ये हमें बतानी है, ठीक है। Then what is the age of the new younger member is, ठीक है। देखिएगा 10 वर्ष पूर्व 5 सदस्यों के परिवार की औसत कितनी थी 38 थी, तो टोटल कितना था 38 इंटू पांच कितना हो जाएगा पांच तीन पंद्रह, एक सौ पचास और आठ चालीस, एक सौ पचास और चालीस, एक सौ नब्बे साल, ठीक है। कब होगा ये 10 साल पहले, आज कितना होगा, तो कितने लोगों के लिए 5 सदस्यों के लिए, तो हर एक की आयु 10-10 बढ़ेगी तो कुल मिलाकर कितना बढ़ेगा 50 बढ़ेगा, तो कितना हो जाएगा 240 वर्ष हो जाएगा ये टोटल, किन का, इन 5 मेंबर का, ठीक है। चलिए फिर क्या बोल रहा है, अब दो नए सदस्य जुड़ते हैं, ठीक है, जिनकी उम्र में आठ साल का अंतर है, जिनकी age में डिफरेंस कितना है, एट ईयर का। फर्स्ट वाला सेकंड वाला डिफरेंस है एट ईयर, ठीक है, यहाँ तक तो। तो इसका मतलब दस, पाँच सदस्य है तो अब सदस्य कितने होंगे, दो जुड़ने पर सात हो जाएँगे, ठीक है, यहाँ तक। यदि परिवार की वर्तमान औसत आयु वही है जो दस वर्ष पहले थी, तो परिवार की वर्तमान औसत आयु दस वर्ष पहले के बराबर है, तो दस वर्ष पहले क्या थी औसत, अड़तीस थी, तो आज भी अड़तीस ही है, तो टोटल निकाल लो सात लोगों का, सात या इक्कीस, दो सौ दस और सात इंटू आठ कितना, छप्पन, दो सौ दस और छप्पन करेंगे तो टू सिक्सटी सिक्स आ जाएगा। ये टोटल आ गया सात लोगों का। तो अब सात लोगों के टोटल में आज से ये पाँच लोगों का टोटल जो आज का ही है, इसको माइनस कर दूँ तो दो लोगों का टोटल आ जाएगा, तो माइनस कर लेते हैं तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी सिक्स। ये क्या आ जाएगा, उन दोनों नए मेंबर का टोटल आ गया, और उन दोनों नए मेंबर का डिफरेंस आपको दे रखा है, कितना दे रखा है, एट। अब आपको क्या पूछ रहा है, आपको पूछ रहा है दोनों में जो छोटा है उसकी age पूछ रहा है, तो मतलब सेकंड वाले की age पूछ रहा है, तो आप बता सकते हैं। आपको पता है मैथमेटिक्स में दो वेरिएबल का टोटल और उन्हीं दो वेरिएबल का डिफरेंस अगर आपको दे रखा है तो फर्स्ट वाला वेरिएबल निकालना है तो दोनों को ऐड करके हाफ कर देते हैं, और अगर सेकंड वाला वेरिएबल निकालना है तो दोनों को सब्ट्रैक्ट करके हाफ कर देते हैं। तो 26 और 8 को घटा लेंगे तो 6 इधर कम हो गया, 2 इधर कम हो गया, 18, 18 का आधा कर दूँगा कितना आ जाएगा, 9। सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो 20 है उसके बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 20, देखिएगा। आपको कह रहा है 9 वर्ष पहले पाँच सदस्यों के परिवार की औसत आयु 33 वर्ष थी, ठीक है। अब तीन नए सदस्य शामिल होते हैं जिनकी आयु 8 वर्ष के लगातार अंतराल के साथ बढ़ते हुए क्रम में है। यदि परिवार की वर्तमान औसत आयु वही है जो 9 वर्ष पहले थी तो सबसे कम उम्र के सदस्य की आयु कितनी है बताइए, ठीक है। 9 वर्ष पहले पाँच सदस्यों के परिवार की औसत कितना था, 33, तो टोटल कितना है, तैतीस इंटू पांच, पांच इंटू तीन कितना, पंद्रह, फिर पांच इंटू तीन पंद्रह और एक कितना सोलह, एक सौ पैंसठ। ये टोटल है किनका, पाँच लोगों का, कब, 9 साल पहले। तो आज की तारीख में टोटल क्या होगा, पाँच सदस्य है, 9 साल है, तो हर एक की age नौ नौ बढ़ेगी, तो पाँच लोगों की age कितनी बढ़ जाएगी, नौ इंटू पांच पैंतालीस बढ़ जाएगी। तो ऐड कर लेते हैं तो 160, 200 और 210 आ जाएगा। तो आज की तारीख में 210 टोटल हो गया इन पाँच मेंबर का, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, अब तीन नए सदस्य शामिल होते हैं जिनकी उम्र जो है 8 वर्ष के लगातार अंतराल के साथ बढ़ते हुए क्रम में, जैसे कि सबसे पहले वाले की x है तो उससे बड़े वाले की x प्लस एट है और उससे बड़े वाले की x plus eight plus eight मतलब x प्लस कितना है, 16 है। ये इन तीनों का टोटल है जो नए लोग जुड़े हैं उनका, ठीक है। जिससे क्या हो गया, यदि परिवार की वर्तमान औसत आयु, परिवार में लोग कितने हो गए, पाँच की जगह कितने हो गए, तीन जुड़ने पर आठ हो गए।
वही है जो नौ वर्ष पहले थी, तो नौ वर्ष पहले कितनी थी? तैतीस, तो ये लीजिए तैतीस। ठीक है, तो इसका गुणा कर लेते हैं, आठ सोलह चौबीस, बिल्कुल ठीक है, आठ सोलह चौबीस और दो कितना? छब्बीस, बिल्कुल ठीक है। तो आठ लोगों के टोटल में से मैं पाँच लोगों का टोटल माइनस करूँगा तो तीन लोगों का टोटल आएगा, तो तीन लोगों का टोटल आएगा कितना? चौपन आएगा, दिख रहा है डिफरेंस जो है वो। और ये जो चौपन है ये किसके बराबर होगा? उन तीनों के टोटल के, और उन तीनों का टोटल उस सीक्वेंस में है जैसा कि क्वेश्चन ने बोला है। X plus x plus x कितना? थ्री एक्स, ठीक है। और आठ और सोलह जोड़ लो कितना हो गया? चौबीस। अब ये चौबीस इधर आएगा, चौपन में से चौबीस कम कर लो तीस बचेगा, फिर तीन का भाग दे दो, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? दस। और वही हमें पूछी है कि कम उम्र का सदस्य जो है वो कितने साल का है, तो वो कितने साल का है? दस साल का है। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है इस क्लास का भी और इस टॉपिक का भी। क्या कह रहा है देखिए, पंद्रह व्यक्तियों की औसत आयु बत्तीस वर्ष है, यदि दो और व्यक्ति जोड़े जाते हैं तो औसत तीन वर्ष बढ़ जाता है, बत्तीस से तीन बढ़कर पैंतीस हो जाएगा। नए व्यक्तियों के बीच ग्यारह वर्ष की आयु का अंतर है, तो नए व्यक्तियों में छोटे की आयु कितनी है ये बतानी। ठीक है, पंद्रह का औसत कितना है? बत्तीस, तो टोटल कितना होगा? पंद्रह इंटू तीन कर लो पैंतालीस, और पंद्रह इंटू दो कर लिया तो तीस, तो चार सौ पचास और तीस चार सौ अस्सी टोटल होगा। ठीक है, यदि दो व्यक्ति और जोड़े जाते हैं, पंद्रह की जगह दो सत्रह हो गए, तो औसत तीन वर्ष बढ़ गया, बत्तीस की जगह पैंतीस हो गया। ठीक है, तो टोटल कितना हो गया? गुणा कर लो, तो सत्रह तीन इक्यावन, पांच सौ कितना हो गया आपके पास? दस, और सत्रह का पांच से करोगे पिचासी, पांच सौ दस और पिचासी पांच सौ पंचानवे, फाइव नाइन फाइव हो गया। ठीक है, चलिए, तो सत्रह लोगों के टोटल में से पंद्रह लोगों का टोटल घटाओ तो जो दो नए लोग आए उनका टोटल आएगा, कितना आएगा देख लो आप, अस्सी है तो बीस, नाइन्टी फाइव और बीस करोगे तो एक सौ पंद्रह हो जाएगा। ठीक है, ये दो लोगों का टोटल है, पहला और दूसरा जो है उनका टोटल है। अब पहला और दूसरा जो है उनका डिफरेंस दे रखा है, क्या? नए व्यक्तियों के बीच ग्यारह वर्ष की आयु का अंतर है, अंतर कितना? ग्यारह का पहले और दूसरे में, वही चीज आ गई, दो का टोटल दो का डिफरेंस पता है, अगर फर्स्ट वाला चाहिए तो ऐड करके हाफ कर दो, और अगर सेकंड वाला चाहिए तो सब्ट्रैक्ट करके हाफ कर दो। हमें क्या चाहिए? नए व्यक्तियों में छोटे वाले व्यक्ति की आयु चाहिए, मतलब सेकंड वाले की आयु चाहिए। तो इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करो तो 115 में से 100 नहीं, 115 में से 11 कम करो तो कितना हो जाएगा? ये 104 हो जाएगा। अब 104 का आधा कर लो तो कितना हो जाएगा? बावन, मतलब सेकंड ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए, तो ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21। इसी के साथ ये चैप्टर कंप्लीट होता है। Thank you so much.